Hello guys, welcome back to our YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे syllabus of junior supervisor sub editor की जो पोस्ट है उसके बारे में। और ये जो पोस्ट है सुपरवाइज़र की, जिसको Junior Supervisor Sub Auditor के नाम से जानते हैं, ये JKSSB advertise number notification 2 में है 2021 की, जो कि अभी इसके एग्ज़ाम के फॉर्म हैं जो फिल हो रहे हैं, जिसकी लास्ट डेट है जो आपकी वो लास्ट डेट है I think 16 जून को है। मैंने इसके बारे में पहले भी आपको नोटिफिकेशन दे दी थी कि इसकी जो लास्ट डेट थी वो एक बार फिर से उसको एक्सटेंड कर दिया गया है स्टूडेंट की डिमांड पर, कैंडिडेट्स की डिमांड पर। क्यों? क्योंकि लॉकडाउन में काफ़ी दिक्कतें आ रही थी पेमेंट करने में और कैफ़े जो होते हैं वो भी बंद थे, तो फॉर्म को फिल करने में काफ़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट क्रिएट हो रही थी स्टूडेंट के लिए। तो इसीलिए स्टूडेंट की डिमांड पर jkssb ने इसकी जो लास्ट डेट थी उसको एक्सटेंड कर दिया गया 16 जून तक। जिन्होंने भी अगर ये फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसका सिलेबस आज हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे और इसके जो क्लासेस हैं उनके बारे में थोड़ा बात करेंगे। और जिन्होंने ये फॉर्म अप्लाई नहीं किया अभी तक, मैं आपको एक बार फिर से बोलूँगा इस फॉर्म को अप्लाई कर लें। इसका जो एग्ज़ाम है वो कब होगा उसके बारे में भी हम बात करेंगे और सब इंस्पेक्टर के बारे में भी आज कुछ बात करने जा रहे हैं, ठीक है। और कल जो एक न्यू नोटिफिकेशन आई, नोटिफिकेशन नंबर 3, एडवर्टाइज नंबर 3 आई नोटिफिकेशन 2021 की, उसके बारे में जूनियर असिस्टेंट की जो पोस्ट है उनके बारे में थोड़ी बहुत बात करेंगे। चलिए इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले मैं बताऊं कि अगर आपने फॉर्म इसका अप्लाई नहीं किया तो कर लें। चलिए इसके सिलेबस पे बात करते हैं कि जो इनका सिलेबस है Junior Supervisor का वो क्या है, कौन कौन से इसमें हमने टॉपिक पढ़ने और एग्ज़ाम इनका कब होगा। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो आपको यहाँ पे वही पोस्ट जो मैंने अभी बात की नोटिफिकेशन नंबर 2 की, Junior Supervisor Sub Auditor की यहाँ पे पोस्ट है, जम्मू डिस्ट्रिक्ट की, सांबा की, कठुआ की, उधमपुर की। डिफरेंट डिफरेंट नोटिफ आइटम नंबर ये दिए गए हैं। नोटिफिकेशन नंबर 2 है 21 का और डिपार्टमेंट कौन सा है, कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट में ये पोस्ट होगी, ठीक है। Sub Auditor की पोस्ट बोल सकते हो अभी हम, सुन Junior Supervisor की पोस्ट बोल सकते हो। तो जो इनका सिलेबस है वो एनेक्सर, एनेक्सर आई में, तो आई की तरफ चलते हैं। आई में इनका कौन सा सिलेबस है, तो फ्रेंड्स ये रहा एनेक्सर आई। अगर मैं बात करूं सिलेबस की, इंग्लिश तो कम सेम है। अगर आपने फॉर्म फिल किया है अकाउंट असिस्टेंट का, अकाउंट असिस्टेंट का फॉर्म फिल किया है, सब इंस्पेक्टर का फॉर्म फिल किया है, असिस्टेंट कंपाइलर का फॉर्म फिल किया है, तो इंग्लिश आपकी सेम है यहाँ पर भी, ठीक है। इतनी बात याद रखिए। दूसरी बात, अब 20 मार्क्स का ये कंपोनेंट है, तो आपको थोड़ी बहुत रीअरेंजिंग जंपल सेंटेंस पे हमने लेक्चर लाया था, टेंस के बारे में भी लाया था, मॉडल्स के बारे में भी हम प्रैक्टिस क्वेश्चन लाए थे।
अब हम एक ही बात ट्राई करेंगे क्योंकि बच्चे हैं जो काफ़ी तैयारी कर चुके हैं, तो हम एक ही ट्राई करेंगे कि आपके लिए एक सैंपल पेपर बनाए जाएं सेक्शनल वाइज, ठीक है, सेक्शनल वाइज, जो आपका असिस्टेंट कंपाइलर में भी काम आ जाएगा, आपका सब इंस्पेक्टर में भी काम आ जाएगा, सब एडिटर में भी काम आ जाएगा और आपका असिस्टेंट कंपाइलर में भी, ठीक है, और जूनियर उसके अकाउंट असिस्टेंट में भी। General knowledge current affair with general knowledge and current affair twenty marks का है। इंडिया की हिस्ट्री पढ़नी है, special reference to freedom struggle, ये वाला टॉपिक भी आपको अकाउंट असिस्टेंट में मिलेगा, इसके जो इतना सा मिलेगा फ्रीडम स्ट्रगल वाला, हिस्ट्री नहीं मिलेगी। फर्स्ट इन वर्ल्ड, वर्ल्ड में क्या स्पोर्ट्स कौन सा था फर्स्ट में, पर्सनल पर्सनैलिटी के बारे में पढ़ना है। उसके बाद पॉपुलर पर्सनैलिटी पढ़नी है इंडिया की, और न्यूज़पेपर पढ़ना है, लैंग्वेज और कल्चर क्या है, उस चीज़ के बाद इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पढ़नी है, ये भी हमने लेक्चर करवाया था। और रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस क्या होती हैं इनके बारे में हम बात करेंगे बाद में। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स कौन से होते हैं इनके बारे में बात करेंगे। कम्युनिकेबल डिजीजेज कौन सी होती हैं इनके बारे में बात करेंगे। और आपको पता है हम एमसीक्यू से इन चीज़ों के करवा चुके हैं। Climate and crops of crops हमने जे एन के का करवाया ना, हाँ ये वाला टॉपिक कर दिया हमने। Political and physical division of India and world, ठीक है, ये चीज़ें हमारे एमसीक्यू चल रही हैं। लास्ट पार्ट रहता है हमारा, आई थिंक ऑस्ट्रेलिया का होगा जो लास्ट पार्ट है इसका। Important rivers and lakes in India, current events and national international importance, current knowledge आपको रखना है। बाकी ये जो है इकोनॉमिक्स के कुछ टॉपिक हैं इनके बारे में भी बात करेंगे हम। बाकी आपको पता है GK with special reference to J and K, इनको आपको ट्वेंटी मार्क्स का पूरा का पूरा आपको जे एंड के जी के आएगी जे एंड के, ठीक है। ये हमारा हो गया है, आ, ये हमारा रहता है, ये हो गया है। इसके बाद एम सी क्यूज करवाए थे, ये भी हो गया है। फ्लोरा फना हो गया है, ये टोटली हो गया है। वेदर क्लाइमेट हो गया, मीन्स ट्रांसपोर्ट कर दिया, नहीं देखा है तो आपको मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट मिलेगा आपको इकॉनमी ऑफ जे एंड के में, ठीक है। मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट क्या क्या है जे एंड के में, ये आपको वहीं पे मिलेगा। उसके बाद बस आपका पॉपुलर पर्सनालिटीज रहता है, इसको भी जल्दी से कंप्लीट करेंगे। बाकी साइंस भी आपकी सेम है। और ये कहाँ से किया हमने भाई सिलेबस, देखिए जो इनका सिलेबस है वो आपका हंड्रेड परसेंट सेम कर रहा है सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के साथ। सब इंस्पेक्टर का जो सिलेबस है वो पूरा का पूरा सेम है किसके पास, सब एडिटर की पोस्ट के साथ। तो आपको जल्दी से फॉर्म अप्लाई करना है। अगर आपने सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हो तो आपका एग्ज़ाम इनका जो है वो अक्टूबर की सेकंड वीक में होगा, ठीक है। बस आपको अगर आप सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हो तो सब एडिटर की आपकी ऑटोमेटिकली तैयारी हो जाएगी, ठीक है, इतना याद रखना है आपने। बाकी आप अकाउंट असिस्टेंट की बात करो तो अकाउंट असिस्टेंट का भी थोड़ा बहुत सिलेबस यहाँ पे मैच करता है। मैं बोलूँगा sixty five to seventy five percent जो सिलेबस है वो अकाउंट असिस्टेंट का यहाँ पे सिलेबस है। असिस्टेंट का पहले ट्वेल्थ बेस पर है, उसका हम कुछ कह नहीं सकते यहाँ पे, बट उसकी भी जीके है वो सेम है, इंग्लिश सेम है, और भी उसका भी बहुत सारे टॉपिक अगर नहीं अप्लाई किया तो कोई बात नहीं, हम इनके लिए तैयारी करवाएंगे अब हम, क्योंकि आपको पता है अगर सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हैं तो सुपरवाइज़र एडिटर की आपकी तैयारी ऑटोमेटिकली हो जाएगी, क्योंकि सिलेबस ऑलमोस्ट सेम है। रिटन पे एग्ज़ाम पे ही आपकी सिलेक्शन होनी है, इतना याद रखो। ज़िंदगी में कभी मत देखो कि पोस्ट इतनी है तो मैं फॉर्म अप्लाई नहीं करूँगा, नहीं, फॉर्म अप्लाई करना है आपको। पूरी परिवार के लिए पोस्ट नहीं चाहिए, आपको सिर्फ एक पोस्ट चाहिए। अगर आपकी रिजर्व कैटेगरी की, अगर रिजर्व कैटेगरी में दो पोस्ट हैं, तीन हैं, तो आपको अप्लाई कर लेना है, बस अपने लिए जगह बनाने के लिए अप्लाई कर लेना है। ये मत देखिए कि जब सौ पोस्ट आएंगी या अठारह सौ आएंगी, इतनी आएंगी, मैं अप्लाई करूँगा, नहीं, आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो ये था इनका सिलेबस Sub Auditor का पूरा सिलेबस है जो इनका। आपको पता है रीजनिंग हमने कंप्लीट कर ली है, पूरी की पूरी रीजनिंग कंप्लीट कर ली है। तो रीजनिंग का एक टॉपिक रहता है ईस्ट वेस्ट प्रॉब्लम, वो मैं अगर आप मैथमेटिक्स भी पढ़ लोगे तो वो भी हो जाएगा उसका, बट फिर भी उसके लिए मैं ट्राई करूँगा आपके लिए एक दो वीडियो लाऊं ईस्ट वेस्ट प्रॉब्लम में, तो अच्छे से समझ आएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, इन पे हम ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम jkssb based आपके लिए सब इंस्पेक्टर का बोलो या Sub Auditor का बोलो, ठीक है। इसके लिए हम आपका सैम्पल पेपर रीजनिंग का रेडी किया था हमने, बस उसमें कुछ करप्शन आ गई, करप्ट हो गई वो उसकी पीडीएफ, उसकी वजह से हम उसको नहीं ला पाए। तो अगेन उसको क्रिएट करेंगे तो आपके लिए ट्वेंटी मार्क्स का यहाँ पे मेंटल एबिलिटी टेस्ट लाया जाएगा, फ्री के मार्क्स होंगे। मैं गारंटी से बोलता हूँ कि आप ट्वेंटी में से ज़रूर नहीं तो ट्वेंटी में से ट्वेंटी ज़रूर लेके आओ। ट्वेंटी में से कुछ स्टूडेंट हैं तो एटीन भी ज़रूर लेके आएंगे, क्योंकि मैंने देखा है क्लास फोर्थ के एग्ज़ाम में जो हमने पढ़ाया था, आराम से बंदा तीनों एग्ज़ाम में तीनों शिफ्ट में एटीन क्वेश्चन कर सकता था, क्योंकि हमने जो चीज़ें पढ़ाई थी विद गारंटी के साथ पढ़ाई थी और चीज़ें वैल्यूएबल भी थी। हमने देखा जब हमने सैम्पल टेस्ट अपने किए थे तो एग्ज़ाम में कहीं ना कहीं हमारे सैम्पल टेस्ट थे जो किए कंडक्ट हमने, वो एक हेल्पफुल रहेंगे रहे थे क्लास फोर्थ के लिए। अगर नहीं दिए थे कोई बात नहीं, आ, बात करते हैं उस क्लास फोर्थ को छोड़िए। अब हम सैम्पल पेपर जो अपकमिंग सैम्पल पेपर होगा, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि हमारा सैम्पल पेपर कंडक्ट हो जाएगा इसी मंथ करेंगे हम, मेंटल एबिलिटी टेस्ट पर करेंगे और टोटल सारे के सारे क्वेश्चन होंगे JKSSB asked previous years question होंगे, ठीक है। आप अच्छे से तैयारी करें इसकी मेंटल एबिलिटी टेस्ट की। ये आपका आई थिंक दस मार्क्स का है उसमें अकाउंट असिस्टेंट उसमें यार असिस्टेंट कंपाइलर में, और ट्वेंटी मार्क्स का यहाँ पे सब इंस्पेक्टर में, सब एडिटर में ट्वेंटी मार्क्स का है। तो ये और भी बहुत सारी पोस्ट हैं जिनमें टोटली मैच कर रहा है मेंटल एबिलिटी टेस्ट। कोई दस मार्क्स का है, कोई बीस मार्क्स है, कोई पंद्रह मार्क्स का है। तो आपको इतना नहीं देखना, आपने सिर्फ अपना टेस्ट देना है, ठीक है। और ये free of cost sample paper होगा, आपको कोई कॉस्ट नहीं पे करनी है, बस अपना लेवल चेक करना है आपने, ठीक है। सो यही था आज की इस वीडियो में। तो हम जो तैयारी करवाएंगे आपके लिए, वो हमारी तैयारी सिर्फ किस किस पर होगी, मैं आपको आज ही बता देता हूँ कि कल से हम इधर उधर ना घूमें। अगर हाँ टॉपिक टॉपिक अगर फॉल कर रहा है फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट में, तो इसमें हमारी गलती नहीं है, आप उसकी भी प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि लेवल जो अकाउंट असिस्टेंट का जो लेवल है असिस्टेंट का, वो लेवल फाइव जॉब है, ठीक है। सब इंस्पेक्टर की जो जॉब है वो लेवल फोर की जॉब है, और जो सब एडिटर की जॉब है वो लेवल फोर की जॉब है, और असिस्टेंट कंपाइलर की जो जॉब है आई थिंक लेवल टू या थ्री टू की होगी, इतना मुझे नहीं पता। जो हमें तैयारी पूरा मेन फोकस रखेंगे सब इंस्पेक्टर पे रखेंगे, सब एडिटर का तो साथ में ही कवर करेंगे, अकाउंट असिस्टेंट पे भी थोड़ा बहुत फोकस करेंगे। और जो जो टॉपिक, कुछ तो टॉपिक इसमें ऐसे हैं जो कि यहाँ पे टोटली मैच करें, तो आप उन्हें अकाउंट असिस्टेंट के लिए भी वॉच कर सकते हैं। लेवल फोर फाइव पे नहीं जाना, क्वेश्चन क्या कहा जाएगा हमें नहीं पता। और एग्ज़ाम डेट की बात कर लेते हैं कि सब एडिटर का एग्ज़ाम कब कंडक्ट होगा और सब इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम कब कंडक्ट होगा। सबसे पहले मैं अगर बात करूँ कोई एग्ज़ाम है, जो एग्ज़ाम यहाँ पे कंडक्ट होगा वो आपका सीबीटी होगा, ठीक है। याद रखना कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, O M R based exam नहीं होगा। नोटिफिकेशन नंबर फोर फाइव सिक्स सेवन का नहीं होगा, वन टू का नहीं होगा, ओ एम आर बेस्ड है। एग्ज़ाम की बात करते हैं सब सब इंस्पेक्टर, यहाँ पे देखिए जो एग्ज़ाम है सब इंस्पेक्टर का, फाइनेंस सब इंस्पेक्टर का, वो एग्ज़ाम है फोर्टी एट वैकेंसीज है टोटल जम्मू डिवीज़न की। एग्ज़ाम होगा सेकंड वीक ऑफ अक्टूबर, ठीक है, सेकंड वीक का अक्टूबर कभी भी हो सकता है। उसके बाद Junior Supervisor एडिटर की जो पोस्ट है, इनका एग्ज़ाम भी इसी मंथ कंडक्ट हो जाएगा। क्योंकि क्यों होगा, क्योंकि आपको पता है कि सिलेबस सेम है तो उन्होंने साथ साथ रख दिया है, तो ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके एग्ज़ाम के लिए। इसकी रिवाइज़ करोगे तो इसका ऑटोमेटिकली हो जाएगा, कहीं ना कहीं सिलेक्शन ज़रूर हो जाएगी आपकी, इतनी टेंशन नहीं लेनी आपको। उसके बाद अगर मैं बात करूँ अकाउंट असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम है, एक बार मैं फिर से बता दूँ, exam first week of November conduct होगा। कोई भी डेट हो सकती है, फर्स्ट से लेकर सेवन तक कभी भी हो सकती है, शिफ्ट वाइज एग्ज़ाम होगा। और बस इतना ही रखेंगे इसमें। तो यही था। अकाउंट असिस्टेंट कंपाइलर की यहाँ पे डेट मेंशन नहीं है कि उनका एग्ज़ाम है जो कब कंडक्ट होगा, पर फाइनेंस के साथ साथ रख सकते हो अक्टूबर में, या हो सकता है अक्टूबर में, क्योंकि एग्ज़ाम डेट तो यही है। So okay guys, bye bye, take care.